The status of India's national cyber security strategy, यानी कि भारत की राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा रणनीति क्या होनी चाहिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले कुछ सालों में भारत में साइबर अटैक्स की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और इसीलिए एक national cyber security strategy 2020 में बनाई गई। जैसा कि एक American cyber security firm Palo Alto Network 2021 की रिपोर्ट कहती है कि भारत में महाराष्ट्र सबसे अधिक साइबर हमलों से प्रभावित होने वाला राज्य है, जो कि कुल भारत में होने वाले हमलों का 42% हमला अकेले महाराष्ट्र में होता है। और अगर आप इस तरह से देखें तो भारत का हर चौथे में से एक ऑर्गेनाइजेशन, एक संगठन रैंसमवेयर अटैक के शिकार के अंदर 2021 में हुआ है। और इस तरह से अगर आप देखिए तो पूरी दुनिया में जहां पर साइबर हमलों की संख्या केवल 21% के औसत के दर पर पूरी दुनिया में हुई है, वहीं भारत में ये 218%, 218% इंक्रीज हुआ है। सबसे ज़्यादा ये सॉफ्टवेयर और सर्विसेज में 26%, कैपिटल गुड्स में 14% और फिर पब्लिक सेक्टर में 9% है, जहां पर सबसे ज़्यादा साइबर अटैक या रैंसमवेयर के मामले सामने आते हैं। इस लिहाज से अगर आप देखें तो भारत की जो data security council of India है, उसने एक 22 पेज की रिपोर्ट बनाई है, जिसमें कुल 21 एरियाज को उसने फोकस किया है, जिसमें हमारी जो साइबर स्पेस है उसके लिए सुरक्षित और भरोसेमंद प्रणाली बनाई जा सके। इस डेटा सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट में जो मेन फोकस दिया गया है वो है पहला, large scale digitization of public services, के जितनी भी ज़्यादातर लोक सेवाएं हैं उनका डिजिटलीकरण किया जाए। दूसरा, सप्लाई चेन सिक्योरिटी, कि जो हमारी सप्लाई चेन है इंटीग्रेटेड सर्किट और इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की, उसकी सुरक्षा को मजबूत बनाया जाए। जो हमारा क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी सुरक्षा बेहतर की जाए। और इस लिहाज से supervisory control and data acquisition, SCADA, SCADA, supervisory control and data acquisition, इसकी सुरक्षा को लेकर बेहतर प्रयास किए जाएं। डिजिटल पेमेंट, यानी कि जो भी डिजिटल माध्यम से लेन देन किया जा रहा है उसका पूरा डेटा सुरक्षित रखा जाए और उसकी मैपिंग तैयार की जाए, किस व्यक्ति ने कब, कहां से, किसको कितने पैसे किस ऑनलाइन मीडियम से ट्रांसफ़र किए, इसकी पूरी डेटा ट्रैकिंग और मैपिंग होनी चाहिए। हर राज्य में एक स्टेट लेवल साइबर सिक्योरिटी की व्यवस्था हो और हर राज्य अपने हिसाब से साइबर सिक्योरिटी की पॉलिसीज़ और गाइडलाइंस बनाए। और इसलिए अगर आप देखें तो इस साइबर सुरक्षा से जुड़ी नीति को लागू करने के लिए साइबर सिक्योरिटी का कुछ बजट बनाया गया। बजटरी प्रोविजंस में minimum allocation of 0.25% of the annual budget which can be raised up to 1% has been recommended to be set aside for cyber security। इसमें कहा गया है कि वार्षिक बजट का 0.25% पहले खर्च किया जाए, जिसे बढ़ाकर 1% तक ले जाया जा सकता है, जिससे कि देश की साइबर सुरक्षा मजबूत हो। और इस लिहाज से अगर आप देखें तो research, innovation, skill building and technology development, इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बात हमारी साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में कही गई। Furthermore, a national framework should be devised in collaboration with institutions. ये एक बहुत महत्वपूर्ण सिफारिश है कि हमें साइबर सुरक्षा के लिए एक नेशनल फ्रेमवर्क बनाना चाहिए, जिसमें नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एजुकेशन अवेयरनेस से जुड़े लोग हों, और एक हमें अलग से, जैसे हमारे यहाँ IAS है, IPS है, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज है, या राज्यों में प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज PCS है, उसी तरह से अब ज़रूरत आ पड़ी है कि हमें अलग से एक साइबर सिक्योरिटी सर्विस भी बनानी चाहिए, CSS, cyber security service. और साइबर सिक्योरिटी सर्विस में हम अपनी इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस से जो कैडर है, जो मैन पावर है, उसको ले सकते हैं। जहां तक क्राइसिस मैनेजमेंट की बात है, इस पॉलिसी में साइबर सिक्योरिटी के लिए बहुत महत्वपूर्ण सिफारिशें दी गई हैं, क्योंकि ख़ासतौर पर हमारे यहाँ क्रॉस बॉर्डर साइबर अटैक बहुत ज़्यादा होते हैं और साइबर इंश्योरेंस की बात कही गई। हालांकि साइबर इंश्योरेंस अभी भी एक ऐसी फील्ड है जिस पर अभी बहुत कुछ काम किया जाना बाकी है और जिस पर लगातार काम हो रहा है, लेकिन फिर भी हमें DSCI ने ये अपनी सिफारिश दी है कि हमें भी साइबर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स बनाने चाहिए। जिस तरीके से हम दुनिया के अपने अलग अलग देशों में अपने राजदूत, अपने एनवॉयज, अपने कूटनीतिक तैनात करते हैं, उसी तरह से वक्त आ गया है कि हर देश की सरकार को दूसरे देश में अपने साइबर डिप्लोमेट्स, जिनको साइबर एनवॉयज कहा जाए या साइबर कूटनीतिक कहा जाए, उनको नियुक्त करने की आवश्यकता पर बल दिया गया है। लगातार बढ़ते हुए साइबर क्राइम, साइबर अपराध से जुड़े मामलों की जांच पड़ताल करने के लिए, उस पर फैसला सुनाने के लिए वक्त आ गया है कि अलग से साइबर कोर्ट बनाई जाए और डिजिटल एविडेंस को मान्यता दी जाए, जिसके लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट की धारा 79A में बदलाव किए। तो this is very important under section 79A of the Information Technology Act. इसी के साथ साथ DSCI ने यह भी कहा है कि हमें AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ML यानी मशीन लर्निंग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, IoT यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स, क्लाउड और ऑटोमेशन, इन पर काम करना चाहिए, जिसकी ज़रूरत इस समय बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती जा रही है। हाल में संसद का जो बजट सत्र समाप्त हुआ उसमें कई सांसदों ने ये सवाल पूछा कि कब भारत सरकार इस नीति को लागू करने जा रही है। उसके जवाब में भारत सरकार ने कहा कि हमने 2021 में ही राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा रणनीति तैयार कर ली है और उसकी कोई अभी अंतिम समय सीमा या तिथि नहीं निर्धारित की है कि कब से इसे लागू करेंगे, और अभी किसी विदेशी राष्ट्र से उस पर कोई सहयोग लेने की बातचीत भी नहीं की गई।